शुर्प नखा एक स्त्री दूसरी स्त्री के रिदे में छुपी वी बात को पहचान सकती है। मैं देख रही हूं कि तुम अपने नीजी प्रतिशोत के लिए अपने महा परक्रमी भाई को एक चोर का काम सिखा रही हो। नीती कहती है कि अगनी, रोग, सर्प और शत्रु को कभी तुछ नहीं समझना चाहिए। और फिर ये कोई साधारन मानव नहीं लगते जिन्होंने खर और दूशन को पराजित किया। उनसे बैर मोल लेने से पहले अच्छी प्रकार सोच लेना चाहिए। आप राजा हैं, आप जो भी करेंगे उसका परिनाम आपकी सारी प्रजा को भुगतना पड़ेगा। आपका कोई कारिय व्यक्तिगत नहीं हो सकता महराज। यदि तुमने उन्हें पैचान ही लिया है कि वे स्वयम भगवान हैं, तो तुम अकेले ही उनकी शरन में चले जाओ। मुक्ति के पत पर प्राणी अकेला ही चाता है। यह अवसर तो किसी विरले को ही मिलता है। वच्स तुम धर्म का मार्ग अपनाओ। मैं एक माँ हूँ, केवल एक भागन माँ, जिसके आचल के फूल को उसी पगिया के माली ने अपने हाथों से नोच डाला। तुम पागल हो रही हो मंदोद्री। पागल मैं नहीं हूँ, पागल तो आप है लंका पती। अपने अकांख्षैओं की याग में एक के किया हूती चड़ा रहे हैं आप। आज मेरी कोक केवल अनमोल रत्न को, मेरी प्रचन पराक्रम पुत्र मेगनाद को, अपनी वासना के जउआलब में जोकती हैं आपने। अपने ही हाथों अपने पुत्र की भली चड़ा देने वाले क्रोर पिता हैं आप शुर्प नखा एक स्त्री दूसरी स्त्री के रिदे में छुपी वी बात को पहचान सकती है मैं देख रहीं कि तुम अपने निजी प्रतिशोत के लिए अपने महा परक्रमी भाई को एक चोर का काम सिखा रही हो स्वामी यदि किसी स्त्री को पाना इतना ही आवश्यक है तो एक वीर की भाती उसे युद में जीत कर ले आईए जिसे आप चोर की तरह उठा लाएंगे वो आपका क्या आदर करेगी दूसरी बात ये भी विचार योग्य है कि वो किसी और किस्त्री हो चुकी है पर्स्त्री का हरन एक पुरुष के लिए कहां तक धरम संगत है